नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं फैनकोड E C S T ten कार्टिक्सो series के जो मैच नंबर सेवन खेला जाएगा F R D versus W L P के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करने वाले हैं। एफ आर डी और डब्ल्यू एल पी के जितने भी अभी तक मैचेस हुए हैं सारे मैचेस को इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। दोस्तों एफ आर डी के टीम ने अभी तक इस सीरीज के दो मैचेस कंप्लीटली खेल चुके हैं और इस सीरीज के खेले गए दोनों मैचेस में इस टीम ने काफ़ी शानदार तरीके से विन किया है दोस्तों। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी ने लगातार ओपन करते हुए दिखा है, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आए हैं, जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। साथ ही साथ आपको बताएंगे दोस्तों कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए कौन सा खिलाड़ी सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा, जिसके मदद से दोस्तों आप यहाँ पे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम तैयार कर सकते हैं। कौन से ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा, यहाँ का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा इस मैच का इस वीडियो के अंदर दोस्तों। तो अगर आप इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच का आपको पूरी डिटेल्स मिल पाएगा और आप एक शानदार टीम बना पाओगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए जुड़े हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना गाइज, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुंचेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। देखो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम दे दिया जाता है। और देख सकते हो फ्रेंड्स बीस हज़ार प्लस यूजर ने ज्वाइन कर लिया है और ये ग्रुप बिल्कुल फ्री ग्रुप है, तो जल्दी से इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पहला कमेंट भी मिल जाएगा। दो जगह लिंक है, कहीं भी, भी आप क्लिक करके आसानी से इस ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ेंगे और शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहले मैच वेन्यू से। तो आपको पता ही होगा दोस्तों इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहा है और यहाँ अगर आप पिच देखोगे तो बैट्समैन के लिए काफ़ी बढ़िया पिच रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेन बैट्समैन को अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे। एफ आर डी के टीम से अगर शुरुआत करेंगे दोस्तों तो पहले और दूसरे मैच में लगातार इस टीम ने विन किया है। यहाँ पे जब आपको ओपन करते हुए दिखेंगे मजदूर रहमान जो कि टीम का ओपनर बल्लेबाज है, पहले मैच में चार रन बनाया था, दूसरे मैच में चौदह रन का पारी खेलते हुए दिखे हैं। देखो टीम का ओपनर बल्लेबाज है, इंपॉर्टेंट भी रहेगा, आप इनको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों टीम के ओपन करेंगे तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पे काफ़ी बड़े पारी खेल सकते हैं और एक्सपीरियंस है इनके पास, इनको अपनी टीम में लेते हुए चलेंगे। देखो फर्स्ट राउंड पे जो खेलते हुए देखें एम डी नजरुल इस्लाम जो कि टीम के फर्स्ट राउंड का खिलाड़ी रहा है, पहले मैच में फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते फिफ्टी टू रन बना के एक विकेट निकाले, दूसरे मैच में सिक्सटी टू रन बना के इसे विकेट तो नहीं निकाल पाए थे, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखे दोनों मैच में और काफ़ी बढ़िया स्कोर किया है। आप यहाँ पे खुद अंदाज़ा लगा सकते हो कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये खिलाड़ी रहेंगे। बाकी बात करें इम्तियाज़ राणा के बारे में तो सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दो रन बनाए थे, एक विकेट निकाले हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे बॉलिंग से फ्लॉप रहा, तेरह रन खर्च किए थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे। तो इनको लेना जरूरी रहेगा क्योंकि सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी भी करते हुए दिख गए थे, प्लस यहाँ पे गेंदबाजी पूरे दो बार तो करते हुए दिखेंगे ही। तो स्टार्टिंग है ये तीनों खिलाड़ी दोस्तों, तीनों आप यहाँ पे टॉप पर रखना, तीनों को ट्राई जरूर करना अपनी टीम में।
बाकी एमएनएल को ड्रॉप करते हुए चलेंगे दोस्तों। वहीं अगर बात करें यहाँ पे सैफुल हुडा के बारे में तो फिफ्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दोस्तों इन्होंने एक रन बनाए थे, यहाँ विकेट नहीं निकाल पाए थे, इक्कीस रन खर्च किए थे पूरे दो ओवर की गेंदबाजी में। वहीं अगर बात करेंगे सदस्य के बारे में, इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे, अभी तक बैटिंग बॉलिंग का मौका नहीं मिला इनको। एमडी अब्दुल मटीन की बात करेंगे, थर्ड डाउन पे बल्लेबाजी करते हुए ग्यारह रन बना के चार विकेट निकाले हैं और दूसरे मैच में तैंतीस रन खर्च किए थे, यहाँ विकेट नहीं निकाल पाए थे। दोस्तों ये जो खिलाड़ी है पूरे आपको दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, तीन नंबर का बल्लेबाज है, इंपॉर्टेंट भी रहेगा, आप समझ सकते हो जीएल के लिए अच्छा पिक रहेगा दोस्तों, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, जिनका सिलेक्शन तो कम है और काफ़ी फायदा आपको दे सकता है। बाकी मोहम्मद असद की बात करेंगे, देखो कैप्टनसी के लिए सबसे महत्वपूर्ण बंदा ये भी रहने वाला है, जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच में दस रन स्कोर किया था, एक विकेट इसमें निकाले हैं। दूसरे मैच की बात करेंगे तो फोर्टी नाइन रन बना के दोस्तों उन्होंने दो विकेट चटकाए थे। आप समझ सकते हो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बंदा रहने वाला है। बाकी यहाँ पे अगर रूपा की बात करें, यहाँ पे इनका स्टेट्स आपके सामने, जो फोर्थ राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए छः रन स्कोर करा था। अयान खान के बाद इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे। वहीं अगर नजमुल हसन की बात करेंगे, दो मैच खेले हैं, पहले मैच में बीस रन खर्च किए थे, यहाँ विकेट इनको नहीं मिला है। और दूसरे मैच की बात करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो विकेट इन्होंने निकाले हैं। देखो टीम के ये बढ़िया बॉलर है, पूरे आपको दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, जो एज ए बॉलर आपको बॉलिंग से पॉइंट देने के चांसेस हमेशा रहेगा। एफआरडी के टीम का ये था स्टेट, जो कि अभी तक दो मैचेस खेले हैं। लेकिन वीएलपी की टीम की बात करेंगे, देखो इन्होंने एक मैचेस अभी तक खेला है और जो कि अभी चल रहा है। लेकिन मैं दोस्तों यहाँ पे एक मैचेस के बेसिस पे मैं टीम क्रिएट करने पे काफ़ी दोस्तों मैं आपको मना करूंगा, क्योंकि आप समझ सकते हो कि एक मैच में जो बैटिंग ऑर्डर रहता है वो कंफर्म नहीं है कि दूसरा मैच में सेम रहेगा। लेकिन यहाँ पे अगर क्लियर रिजल्ट के बेसिस पे अगर आप टीम क्रिएट करेंगे तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे अगर आप अजहर इंदानी की बात करेंगे दोस्तों, बीस मैचेस खेले हैं, eight hundred thirty nine run score करा और ग्यारह विकेट इन्होंने अपने नाम किए हैं। आप समझ सकते हो कि खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जिस प्रकार का ये बल्लेबाज है, बीस मैच में आठ सौ उनचालीस रन बहुत अच्छा स्कोर रहता है, प्लस इन्होंने ग्यारह विकेट निकाले, यानी कि बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। तो इनको अपने टीम में लेते हुए चलेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। बाकी सुनील पटेल की बात करेंगे, सात मैच खेले, thirty nine twenty nine twenty three run score करा है दोस्तों। ये खिलाड़ी जो है आपको काफ़ी लेट बैटिंग करते हुए दिखेंगे, मेरे हिसाब से इनको ड्रॉप करो। बाकी धर्म पटेल की बात करेंगे, सात मैच खेले, one fifty three run score करा, दस विकेट इन्होंने अपने नाम किए हैं। ये जो खिलाड़ी है बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से स्कोर कर सकते हैं, दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं, तो दोनों में इनको आप जरूर ट्राई करना। बाकी दीक्षित पटेल की बात करेंगे तो तेरह मैचेस खेले हैं, जिसमें से one seventy nine run score करा और तेरह विकेट उन्होंने अपने नाम किए हैं। देखो बल्लेबाजी और गेंदबाजी ये भी दोनों करते हुए दिखेंगे। बल्लेबाजी से भी इनका स्कोर काफ़ी बढ़िया है, तेरह मैच में वो सेवेंटी नाइन रन स्कोर काफ़ी बढ़िया ही है, प्लस यहाँ पे गेंदबाजी भी पूरे दो ओवर करते हुए दी जाएंगे, ये चीज़ याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी धवल पटेल की बात करेंगे तो बारह मैच खेले, एक सौ सात रन उन्होंने स्कोर करा है। हार्दिक पटेल दस मैचेस खेले, सत्तर रन उन्होंने स्कोर करा है और सात विकेट अपने नाम किए हैं। देखो ये जो खिलाड़ी बल्लेबाजी से इनका स्कोर कुछ खास नहीं, एवरेज का खिलाड़ी, लेकिन हाँ बॉलिंग आपको करते हुए दिख जाएंगे और यही कारण है कि इनको इंपॉर्टेंट बनाता है। बाकी एम डी सरोज निब्बो की बात करेंगे, देखो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तेरह मैच में सेवेंटी टू रन स्कोर करा है, बारह विकेट निकाले, लेकिन एक बात याद रखना जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। सबसे अच्छी बात है कि टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, यही कारण है दोस्तों कि इनको अपने टीम में ले सकते हैं हम लोग। बाकी किशन सुतर की बात करेंगे, तेरह मैचेस खेले हैं, 243 रन स्कोर करा, तीन विकेट अपने नाम के हैं। ये जो खिलाड़ी है बल्लेबाजी से अच्छे स्कोर कर सकते हैं, गेंदबाजी से कुछ खास उम्मीद मत रखना क्योंकि इनके ऑलरेडी पाँच बॉलर खेल रहे हैं, तो मे बी कि इस मैच में इनको बॉलिंग करने का मौका ना भी ना भी मिले। तो अगर इनको लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप इन्हें ले सकते हैं एज ए बैट्समैन। बाकी अक्षर पटेल की बात करेंगे, बारह मैच खेले, इनको विकेट नहीं मिला, इनको ड्रॉप करेंगे फिलहाल। वहीं मितुल पटेल की बात करेंगे, ग्यारह मैच खेले जिसमें से दोस्तों इन्होंने चार विकेट निकाले हैं। और दोस्तों लास्ट जो खिलाड़ी है यहाँ पे पार्थ पार्थ पटेल के बारे में, जो ये नए खिलाड़ी हैं, इनको अभी तक यहाँ पे गैस एक ही मैचेस नहीं खेले, पहला मुकाबला खेलेगा, इनको अगर लेना चाहते हैं लाइन अप आने के बाद अगर खेलते हैं तो जीएल में ही ओनली ट्राई करना। तो ये था स्टेट्स FRD के और WLP के। दोस्तों सारे खिलाड़ियों को देखते हुए मैंने आपके लिए एक बेस्ट टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए जुड़े हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। देखो दोस्तों अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करे तो प्लीज़ लाइक भी जरूर कर देना यार, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखो हेड टू हेड के टीम क्रिएट कर रहे हो या फिर स्मॉल लीग के टीम क्रिएट कर रहे हो, एम रहमान को अपने टीम में ज़रूर लेना। रीज़न मैं आपको बताता हूँ, टीम का ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेगा, आप इनको ज़रूर ट्राई करना। मेरे हिसाब से दोस्तों सब विकेट कीपरिंग सेक्शन में सबसे सेफ बंदा ये रहने वाले हैं। बाकी बात करेंगे बैटिंग सेक्शन के बारे में, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दो बैट्समैन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। ए अदनान की बात करेंगे तो ये बहुत ही सुपर बल्लेबाज है, टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, ले सकते हैं। WLP के टीम की तरफ से दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे डी पटेल, जो कि ये इनका भी मैंने आपको दिखाया है करियर रिजल्ट जो कि बहुत ही शानदार है, ये भी आपको टॉप पे खेलते हुए दिखेंगे, इनको अपने टीम में ले सकते हैं। वहीं बात करेंगे एम नजरुल के बारे में, एफ FRD के टीम की तरफ से इनको अपने टीम में लेते हुए चलेंगे, जो कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी मैंने सबसे बेस्ट ऑप्शन बताया था। रीज़न आपको पता ही होगा दोस्तों, क्योंकि टीम का ओपनर बल्लेबाज है, प्लस आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, तो इनको हम लोग जरूर ट्राई करेंगे। बाकी का स्टेट्स कुछ खास नहीं, मैं ड्रॉप करते हुए चलूँगा। लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन की बात करेंगे दोस्तों तो चार ऑलराउंडर खिलाड़ी आपका टीम में होने ज़रूरी हैं, जिसमें से एम अब्दुल की बात करेंगे FRD के टीम की तरफ से, इनको भी मैंने वाइस कैप्टनसी के लिए इंपॉर्टेंट बता रखा है। जीएल में जरूर ट्राई करना, मैं एम असाद को वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई करूंगा यहाँ पे, या फिर कैप्टन भी ले सकता हूँ। बाकी दोस्तों अगर यहाँ पे एम अब्दुल को लेना चाहते हैं तो याद रखना जीएल के लिए काफ़ी बढ़िया काम आ सकता है कैप्टनसी के लिए भी। वही एम सिराज निप्पो की बात करेंगे तो ये भी बहुत ही सुपर खिलाड़ी, मैंने पहले बताया था कि दोस्तों की टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, प्लस दो बार गेंदबाजी करेंगे। आई राणा को लेते हुए चलेंगे, ये भी हाई इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहने वाले हैं। बाकी डी पटेल को लेना चाहते हैं दोस्तों तो आप जीएल में जरूर ट्राई करना, ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए आपको दिख जाएंगे। बाकी बात करेंगे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन के बारे में, तो तीन बॉलर आपके टीम में होने जरूरी हैं। एच पटेल जो है आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे WLP के टीम की तरफ से, ये इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे एन हसन की बात करेंगे दोस्तों एफआरडी के टीम की तरफ से ये पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे टीम के, ये भी मेन बॉलर है, आप इनको ले सकते हैं अपनी टीम में, जो आपको बहुत ही सुपर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। एम रटन की बात करेंगे एफआरडी के टीम की तरफ से ये भी इंपॉर्टेंट बॉलर है, मैं इनको भी अपनी टीम में लेते हुए चल रहा हूँ। अगर यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आप एम पटेल को ले सकते हो, ये भी बहुत ही सुपर बॉलर है। अगर यहाँ पे आप इनको ड्रॉप करके एम पटेल के साथ जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। हालांकि फाइनल टीम पे अगर कोई भी अपडेट आएगा फाइनल तो मैं टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, लेकिन फिलहाल मेरे हिसाब से टीम प्रीव्यू देखा जाए तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी की बात करेंगे तो एम नजरुल जो आपके लिए कैप्टनसी के लिए सबसे सेफ बंदा रहने वाला है, वाइस कैप्टनसी के लिए मैं इनको अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन याद रखना आपके पास चॉइस है, अगर आप चाहो तो एम अब्दुल को भी ट्राई कर सकते हो, बाकी एम सिराज निपो के साथ भी आप जा सकते हैं। तो ये था कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए और भी चॉइसेस। बाकी दोस्तों मेरे हिसाब से सेफ्टी में यहाँ पे अगर किसी प्रकार के चेंजेस होगा तो मैं आपको फाइनल अपडेट टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।